सुप्रभात बच्चों। बच्चों, आज हम चैप्टर पढ़ेंगे, Kya niraash hua jaaye। तो इसमें देखती है Kya niraash hua jaaye, कौन निराश हुआ जाए। यहाँ अब इस चैप्टर के बारे में हम बताएँगे। मेरा मन कभी कभी बैठ जाता है। समाचार पत्रों में ठगी, डकैती, चोरी, तस्करी और भ्रष्टाचार के समाचार भरे रहते हैं। अर्थात आरोप प्रत्यारोप का कुछ ऐसा वातावरण बन गया है कि लगता है देश में कोई ईमानदार आदमी ही नहीं रह गया है। हर व्यक्ति संदेह की दृष्टि से देखा जा रहा है। जो जितने ही ऊंचे पद पर हैं उनमें उतने ही अधिक दोष दिखाए जाते हैं। एक बहुत बड़े आदमी ने मुझसे एक बार कहा था कि इस समय सुखी वही है जो कुछ नहीं करता। जो कुछ भी करेगा उसमें लोग दोष खोजने लगेंगे, उसके सारे गुण भुला दिए जाएंगे और दोषों को बढ़ा चढ़ाकर दिखाया जाने लगेगा। दोष किसमें नहीं होते। यही कारण है कि हर आदमी दोषी अधिक दिख रहा है, गुणी कम या बिल्कुल ही नहीं। स्थिति अगर ऐसी है तो निश्चय ही चिंता का विषय है। क्या यही भारतवर्ष है जिसका सपना तिलक और गांधी ने देखा था? रविंद्रनाथ ठाकुर और मदन मोहन मालवीय का महान संस्कृति सभ्य भारतवर्ष किस अतीत के गहर में डूब गया? आर्य और द्रविड़, हिंदू और मुसलमान, यूरोपीय और भारतीय आदर्शों की मिलन भूमि, मानव महासमुद्र क्या सूख ही गया? मेरा मन कहता है ऐसा हो नहीं सकता। हमारे यहाँ मनीषियों के सपनों का भारत है और रहेगा। इस चैप्टर में दिखाया गया है कि Kya niraash hua jaaye, हम क्यों निराश हो रहे हैं, क्या हमारा भारत इस तरह का है? यहाँ गांधी जी और तिलक ने जो सपने देखे थे, रविंद्रनाथ टैगोर और मदन मोहन मालवीय ने भारतीय संस्कृति की जो भारतवर्ष को देखा था, वो कहाँ डूब गई है? आर्य और द्रविड़, हिंदू और मुसलमान, क्या इन्होंने यही सपने देखे थे? मनीषियों, मनीषियों यानी ऋषि मुनियों ने क्या ये सपने देखे थे हमारा भारत ऐसा होगा जो निराश हो, होता जाएगा? ऐसा कुछ नहीं है। यह सही है, इन दिनों कुछ ऐसा माहौल बना है कि ईमानदारी से मेहनत करके जीविका चलाने वाले निरीह और भोले भाले श्रमजीवी पिस रहे हैं और झूठ का फरेब का रोजगार करने वाले फल फूल रहे हैं। ईमानदारी और मूर्खता का पर्याय समझा जाने लगा है। सच्चाई केवल भीरू और बेबस लोगों के हिस्से में पड़ी है। ऐसी स्थिति में जीवन के महान मूल्यों के बारे में लोगों की आस्था हिलने लगी। भारतवर्ष ने कभी भी भौतिक वस्तुओं के संग्रह को बहुत अधिक महत्व नहीं दिया है। उनकी दृष्टि से मनुष्य के भीतर जो महान आंतरिक गुण स्थित भाव हैं, वह बैठा हुआ है, वही चरम और परम है। लोभ, मोह, काम, क्रोध और विचार मनुष्य ने स्वाभाविक रूप से विद्यमान रहते हैं, पर इन्हें प्रधान शक्ति मान लेना और अपने मन तथा बुद्धि को उन्हीं के इशारों पर छोड़ देना बहुत बुरा आचरण है। भारतवर्ष ने कभी भी उन्हें उचित नहीं माना, उन्हें सदा संयम के बंधन से बांधकर रखने का प्रयत्न किया है, परंतु भूख की अपेक्षा नहीं की जा सकती, बीमार के लिए दवा की उपेक्षा नहीं की जा सकती, गुमराह को ठीक रास्ते पर ले जाने के लिए उपायों की उपेक्षा नहीं की जा सकती। हुआ यह है कि इस देश के कोटि कोटि दरिद्र जनों की हीन अवस्था को दूर करने के लिए ऐसे अनेक कायदे कानून बनाए गए हैं जो कृषि, उद्योग, वाणिज्य, शिक्षा और स्वास्थ्य की स्थिति को अधिक उन्नत और सुचारू बनाने के लक्ष्य से प्रेरित हैं। परंतु जिन लोगों को इन कार्यों में लगना है उनका मन सब समय पवित्र नहीं होता। प्राय वे ही लक्ष्य को भूल जाते हैं और अपनी ही सुख सुविधा की और ज़्यादा ध्यान देने लगते हैं। भारतवर्ष सदा कानून को धर्म के रूप में देखता आ रहा है। आज एकाएक कानून और धर्म में अंतर कर दिया गया है। धर्म को धोखा नहीं दिया जा सकता, कानून को दिया जा सकता है। यही कारण है कि लोग धर्म भीरु हैं। वे कानून की त्रुटियों से लाभ उठाने में संकोच नहीं करते। यह बात, इस बात के पर्याय प्रमाण खोजे जा सकते हैं कि समाज के ऊपरी वर्ग में चाहे जो भी होता रहा हो, भीतर भीतर भारतवर्ष अब भी वह अनुभव कर रहा है कि धर्म कानून से बड़ी चीज़ है। अब भी सेवा, ईमानदारी, सच्चाई और आध्यात्मिकता के मूल्य बने हुए हैं। वे अब दब अवश्य गए हैं, लेकिन नष्ट नहीं हुए हैं। आज भी वह मनुष्य से प्रेम करता है, महिलाओं का सम्मान करता है, झूठ और चोरी को गलत समझता है, दूसरों को पीड़ा पहुँचाने का पाप समझता है। हर आदमी अपने व्यक्तित्व जीवन में इस बात का अनुभव करता है। समाचार पत्रों में जो भ्रष्टाचार के प्रति इतना आक्रोश है, वह यही साबित करता है कि ऐसी चीज़ों को गलत समझे। तो बच्चों, यहाँ तक हमने इस चैप्टर को पढ़ा है। आप इसको दोबारा ध्यान से पढ़ोगे और उसको इसका पालन करोगे। तो इस चैप्टर को अगर आप दोबारा से पढ़ोगे कि क्यों niraash hua jaaye जब हमारा भारत इतना उच्च कोटि का है, इतने इसमें इसमें मतलब सभी की समस्याओं को सुना जाता है, सबकी भूख प्यास मिटाई जाती है, तो ऐसे भारत से हम क्यों niraash हुआ जाए होते हैं। तो यही आपको इस चैप्टर में समझाया गया है। एक बार आप इसको ध्यान से पढ़ना। धन्यवाद।